क्या आपको पता है Delhi Police की टोटल स्ट्रेंथ कितनी है? तिरासी हजार सात सौ बासठ। क्या आपको पता है दिल्ली की पॉपुलेशन कितनी है? तीन करोड़ बीस लाख छियासठ हजार। आज मैं एक बहुत ही गंभीर मुद्दे पर बात करने जा रहा हूं। ये बात है जो पिछले कुछ दिनों से news में आ रहा है, केस kanjhawala का। ये जगह दिल्ली में है और मेरे घर से सिर्फ और सिर्फ दस किलोमीटर दूर है। जैसे ही ये केस आया, अगले दिन से ही एक पार्टी ने दूसरी पार्टी पर आरोप लगाना शुरू कर दिया। उसके बाद हर एक चैनल ने अपनी टीआरपी बटोरने के लिए एक पीछे बहुत ही अच्छा बैकग्राउंड म्यूजिक लगा के लगातार इस मुद्दे के बारे में दिखाना शुरू कर दिया। और सवाल यह है कि गलती किसकी है? कुछ नेताओं ने बोला कि पुलिस वाले गलत हैं, कुछ मीडिया चैनल्स ने दिखाया कि Delhi Police गलत है। हाँ, वो Delhi Police गलत है जो तीन करोड़ बीस लाख छियासठ हज़ार पे सिर्फ तिरासी हज़ार सात सौ बासठ है, और ये तीन करोड़ बीस लाख जो है सिर्फ ये रजिस्टर्ड है, उसके अलावा जो टूरिस्ट वगैरह आ रहे हैं वो अलग हैं। हाँ, वो Delhi Police गलत है। पता है यहाँ पर गलत कौन है? हम लोग गलत हैं यार। हम लोगों को खुद को सुधारना होगा। इस सब के पीछे अगर कोई कसूरवार है ना, वो शराब है। क्योंकि शराब के नशे में इंसान वो काम करता है जिसका उसे होश ही नहीं होता यार। मैं अपनी पिछली कई वीडियोस में बोलता रहा हूं कि आने वाला टाइम इतना आसान नहीं होने वाला है। उस लड़की बेचारी की क्या गलती थी? उसके पीछे उसके पांच सिबलिंग्स हैं, एक माँ है। वो बेचारी जाती थी, जॉब करती थी, एक कमा कर लेकर आती थी, पूरे परिवार का पेट पलता था। उस बेचारी की क्या गलती है? गलती पता है सिर्फ और सिर्फ हम लोगों की है। जब तक यार हम लोग ना खुद को सुधारेंगे नहीं ना, ऐसे केसेस बढ़ते रहेंगे। और हम इंसानों की सबसे बड़ी गलती पता है क्या? हम किसी के साथ भी गलत करते हैं ना, किसी लड़की को गंदी नज़र से देखते हैं, तो हम ये भूल जाते हैं कि यार एक बहन हमारे भी घर में है, हमारी भी कभी शादी होगी, हमारी भी बीबी आएगी। भूल जाते हैं हम ये चीज़ें कि जो रोड पर एक लड़की चल रही है वो किसी की बहन है, किसी की बेटी है, किसी की वाइफ है। उन लड़कों ने तो यार दारू के नशे में बोल दिया कि दारू के नशे में थे, आवाज़ तेज़ थी, हमें पता ही नहीं चला। पर किसी का तो देखो ना यार, घर उजड़ गया।
अब बात चलेगी चारों तरफ एक इंसाफ की, बट मैं एक आपसे आज सवाल पूछना चाहता हूँ। एक केस हुआ था अभी आफ्ताब और श्रद्धा वाला। बढ़िया एक हफ्ते तक इतनी टीआरपी बटोरी ने इन्होंने दिखा दिखा के दिखा दिखा के। आज क्या ये किसी अपडेट के बारे में बात करते हैं कि क्या चल रहा है उस केस में? यार इनके लिए जो रोज़ इतनी हत्याएं हो रही हैं ना, इतनी बुरी तरीके से मारा जा रहा है, इनके लिए ये सिर्फ और सिर्फ एक टीआरपी बटोरने का ना एक जरिया है। आप समझो इस चीज़ को। बढ़िया तीन चार दिन टीआरपी बटोरेंगे, जब लगेगा कि यार अब तो जनता उब गई है, फिर नया केस पकड़ लेंगे। हम सबको यार खुद को बदलना होगा। ठीक है यार, मैं अपनी एक राय रखूं तो अगर आप मुझसे पूछो तो ठीक है यार, ये दारू वगैरह इन सब के मैं बहुत ज़्यादा खिलाफ हूँ, लेकिन ठीक है अगर आपका पीने का मन करता है, अगर आपको आपका मन करता है अपने दोस्तों के साथ पीने का, पहली बात तो मैं बिल्कुल अगेंस्ट हूँ। और मेरी अगर आप राय मानो या अगर आप मेरे को बहुत टाइम से सुन रहे हो और मुझे थोड़ा बहुत भी अपना बड़ा भाई, एक दोस्त या कुछ भी मानते हो, तो प्लीज़ दारू पीना छोड़ दो। और अगर फिर भी आपका पीने का कभी कभार मन करता है तो, और दोस्तों के साथ भी अगर बैठ के पीने का मन करता है तो यार एक बंद कमरे में अपना बैठ के पियो और कोशिश करो कि उस दिन आप पीने के बाद बाहर ना जाओ, क्योंकि फिर वो आपके अंदर का तीस मार खान जाग जाता है और फिर पता नहीं आप कैसी कैसी हरकतें करते फिरते हो। कई सारी वीडियोस वायरल होती हैं। मेरे भी यार एक, मैं नाम तो नहीं ले सकता, ऐसे ही हमारा ग्रुप था, उसमें कुछ लोग थे वो बहुत ज़्यादा पीते थे, मैं उनको बहुत मना करता था। एक बार पीने के बाद खड़े होके बीच रोड पे वो टॉयलेट करने लगे और आपस में पेचे लड़ा रहे हैं। अक्सर इंसान ऐसा पागलपन करता है दारू पीने के बाद। तो अगर मेरी राय मानो तो अगर आपको ये दारू वगैरह पीनी भी है, कभी कभार अगर आप ओकेजनली पीते भी हो तो प्लीज़ बंद कमरों में पियो और कोशिश करो कि उस रात आप बाहर ना जाओ। हम सिर्फ और सिर्फ टीआरपी का एक माध्यम बन जाते हैं इन मीडिया चैनल्स के लिए, पार्टीज़ के लिए हम वोट का एक बैंक बन जाते हैं और सारी की सारी गलती निकाल देते हैं मिलकर ये Delhi Police के ऊपर, और थोड़े दिन के बाद एक नया केस पकड़ लेते हैं। मेरी आप सबसे गुजारिश है कि किसी और से आप उम्मीद मत करो, हमें खुद ही खुद को बदलना होगा। हमें ये चीज़ मानकर चलनी होगी कि हमारी भी एक बहन है, हमारी भी माँ है, हमारी भी वाइफ है, हमारी भी बेटी है। जिस दिन हमारे मन में ये डर आने लग गया, ये ख्याल आने लग गया ना, हम कभी भी गलती नहीं करेंगे। हम किसी और को उस गंदी नज़र से देखने से पहले दस बार सोचेंगे।
किसी और से उम्मीद करना बंद करो और खुद को सुधारना शुरू करो। मैं इस चैनल पर कोशिश करूँगा कि ऐसी ऐसी वीडियोस लेकर आता रहूँ और बाद में मैं अपना एक ओपिनियन प्रेजेंट करूँ, क्योंकि मेरे को ऐसा लगता है कि अगर मेरी बातें सुनकर, अगर मैं बहुत बड़े नंबर्स की तो बात नहीं कर रहा, अगर दो तीन लोगों का भी अगर हृदय परिवर्तन हो गया ना तो मेरे लिए वो बहुत बड़ी बात होगी। अपनी लाइफ में यार आगे बढ़ते रहो, मेहनत करते रहो और चाहे कैसी भी सिचुएशन क्यों ना आ जाए, कभी भी मुस्कुराना मत भूलना। शुक्रिया।